Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल The Unlimited Struggler में बहुत बहुत स्वागत है। Research Methodology की सीरीज़ में हम आज का टॉपिक जो डिस्कस करेंगे वो है Collection of Secondary Data. इससे पहले हमने Primary Data collection के जो मेथड थे, ऑब्जर्वेशन मेथड, इंटरव्यू मेथड, है ना, और इसके अलावा आपका एक और मेथड आता था उसमें, वो हमने कंप्लीट कर लिया, क्वेश्चनर और शेड्यूल मेथड। तो आज जो हम डिस्कशन करेंगे वो रहेगा Collection of Secondary Data में। एक तो इसमें डिस्कशन का टॉपिक रहेगा कि Secondary Data को कलेक्ट करने के कौन-कौन से डिफरेंट सोर्सेज हैं जहां से हमें Secondary Data मिल सकता है। दूसरी बात इसमें रहेगी कि क्या-क्या चीज़ें हमें कंसीडर करनी है Secondary Data को कलेक्ट करते वक्त, और चाहे बात सेकेंडरी की आती है चाहे Primary Data की आती है, कुछ एक चीज़ें ऐसी हैं जो हमें बहुत बहुत ज़रूरी ध्यान रखनी होती हैं, जो कि बहुत बड़ा कंसिडरेशन का पॉइंट है। वो सारा कुछ आज इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ से it is one of the, uh, important, uh, topic examination point of view की बात करें अगर। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे YouTube channel The Unlimited Struggler को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमारा Facebook और Instagram पेज है The Unlimited Struggler के नाम से, उसको लाइक करें और फॉलो करें। तो शुरू करते हैं Secondary Data. देखिए Secondary Data होता क्या है। Secondary Data ऐसा डाटा होता है जो किसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन, दूसरे इंडिविजुअल, दूसरे रिसर्चर या किसी इंस्टीट्यूशन ने, चाहे वो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ही क्यों ना हो, उसने ऑलरेडी कलेक्ट करके रखा है अपने किसी और पर्पज़ को रिजॉल्व करने के लिए। लेकिन हो सकता है काफ़ी हद तक वो डाटा जो है आपके रिसर्च वर्क में या आपके किसी काम आ सकता है, अ, कुछ हद तक या पूरी तरह से, ठीक है। तो उस डाटा को जो है हम Secondary Data बोलते हैं। ऐसा डाटा जो किसी और ने पहले से कलेक्ट करके रखा है और Collection का कोई पर्पज उनका कुछ और था, चाहे वो डाटा एजेंसी है, चाहे कोई ऑर्गेनाइजेशन के है, चाहे इंस्टीट्यूशन है या कोई और इंडिविजुअल पर्सन है, तो उसने डाटा कलेक्ट करके रखा था अपने पर्पज के लिए। लेकिन वो ही डाटा जो है आपके पर्पज को भी रिजॉल्व कर सकता है कुछ हद तक या काफ़ी ज़्यादा या पूरी तरह से। तो इसलिए जब उस डाटा को जो है आप अपनी रिसर्च के लिए यूज़ करते हैं, उनकी कंसिडरेशन के, अ, लेकर के, उनकी हेल्प लेकर के, उनसे मांग करके या अ, उनके रिसोर्सेज को एक्सेस करते हैं उनकी परमिशन से, तो उस डाटा को जो है हम Secondary Data बोलेंगे। Secondary Data जो होता है रिसर्च में वो दो तरह का होता है, एक पब्लिश्ड सोर्सेज से और एक अनपब्लिश्ड सोर्सेज से। इसको बोलते हैं पब्लिश्ड डाटा और unpublished data. Published data sources की बात करें कि जो पब्लिश करती हैं डाटा को, ठीक है, और मैंडेटरी है उनके लिए, ज़रूरी है उनके लिए, क्योंकि आजकल आरटीआई का ज़माना है तो कोई भी कुछ भी कभी भी मांग लेता है। तो इसलिए ऑर्गेनाइजेशंस क्या करती हैं, अपनी वेबसाइट्स पे डाटा अपडेट रखती हैं और अपने रिकॉर्ड्स में भी डाटा जो है वो मेंटेन करती हैं।
पब्लिश डाटा सोर्सेज की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट्स की डिफरेंट मिनिस्ट्रीज़ हैं, डिफरेंट ऑफिसेज हैं, स्टेट गवर्नमेंट की डिफरेंट मिनिस्ट्रीज़ हैं, ऑफिसेज हैं, उनकी वेबसाइट्स पे और उनके पास मैनुअली भी डाटा जो है वो मेंटेन होता है। इसके अलावा फॉरेन गवर्नमेंट्स हैं, फॉरेन की बहुत सारी बॉडीज़ हैं, डब्ल्यू टी ओ टी ओ है, I am F है, वर्ल्ड बैंक है, ठीक है, एशियन है, नाफ्टा है, इन सब के पास अपना अपना डाटा है, ठीक है। और ये अपने जो जिस फील्ड से बिलोंग करती है उससे रिलेटेड डाटा जो है वो मेंटेन करती है, तो वहाँ पर जो है वो पब्लिश्ड डाटा मिलता है, ठीक है। टेक्निकल एंड ट्रेड जर्नल्स, ऐसी जर्नल्स जिनमें टेक्निकल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड या फिर हम कहें इंजीनियरिंग से रिलेटेड या फिर हम कहें मशीनरी से रिलेटेड या फिर हम कहें ट्रेड से रिलेटेड, कॉमर्स से रिलेटेड डाटा पब्लिश होता है, वहाँ पे से भी हमको Secondary Data मिल सकता है। इसके अलावा बहुत सारी बुक्स होती हैं, मैगजीन्स होती हैं, न्यूज़पेपर में न्यूज़ आती हैं, ठीक है, डेली हम पढ़ते हैं, अप एंड डाउन्स देखते रहते हैं किस सेक्टर में क्या चेंजेस हुए, तो वो भी एक पब्लिश्ड डाटा का, Secondary Data का सोर्स है। इसके अलावा वेरियस रिपोर्ट्स हैं, ठीक है, पब्लिकेशंस होते हैं, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है पब्लिश करती है, जैसे एसोचैम है, ठीक है, फिकी है। इसके अलावा भी बहुत सारी और ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो रिपोर्ट्स पब्लिश करती हैं, अपने एस्टिमेट्स पब्लिश करती हैं, तो वहाँ से भी हमें Secondary Data जो है वो मिल सकता है। इसके अलावा बहुत सारे रिसर्च स्कॉलर जो हैं, डिफरेंट इकोनॉमिस्ट जो हैं, यूनिवर्सिटी जो हैं वो कुछ ना कुछ रिसर्च कर रही हैं, उनकी लाइब्रेरीज हैं, ठीक है, स्कॉलर्स के पास अपना रिसर्च पेपर्स होते हैं। इसके अलावा थीसिस होती हैं, वैसे ही यूनिवर्सिटीज़ में थीसिस मिलती हैं, डेजर्टेशंस मिलती हैं, उनमें कुछ ना कुछ रिसर्च हुई होती है, तो वो डाटा एक Secondary Data होता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे जो है वो स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड्स होते हैं पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के, जो कि एक Secondary Data का बहुत बड़ा सोर्स होता है। अगर बात करें अनपब्लिश्ड, अनपब्लिश्ड सोर्सेज की, तो अनपब्लिश्ड सोर्सेज में वो सारी चीज़ें आती हैं जो किसी भी particular magazine, journal, newspaper, thesis, dissertation, report या स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड में पब्लिश नहीं हुई है। वो किसी पर्सन के या इंडिविजुअल की अपने पास एक पर्सनल रिकॉर्ड हो सकता है, लेकिन उसकी परमिशन से या कुछ ना कुछ एक्सेस करके जो है हम उसको एक्सेस करते हैं, बाद में उसको यूज़ करते हैं और उसको जो है छापते हैं, ठीक है, या अपनी रिसर्च में उससे मिल करके जो है वो उसका यूज़ करते हैं, उससे डिस्कशन करके वो डाटा लेते हैं। तो ये सारे अनपब्लिश्ड रिसोर्सेज में आते हैं, सच एज डायरीज, कोई पर्सन डायरी लिखता है, लेटर्स हैं, बहुत सारे पुराने लेटर्स की बात आती है पॉलिटिकल लीडर्स की कि उसने फलाना बराक ओबामा को लेटर लिखा या उस टाइम बिल क्लिंटन को लेटर लिखा गया था, ठीक है, महात्मा गांधी ने ये लेटर लिखा था, वो सारे एक अनपब्लिश्ड सोर्सेज हैं। इसके अलावा बहुत सारी बायोग्राफीज होती हैं, ऑटोबायोग्राफीज होती हैं, रिसर्च वर्क तो वर्क इन प्रोग्रेस में होते हैं, ठीक है, ये सारे जो हैं वो अनपब्लिश्ड सोर्सेज डाटा हैं। तो ये भी हमारी रिसर्च में काफ़ी हद तक हमें किसी ना किसी जगह पर, किसी ना किसी टाइम पे और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है वो हेल्प कर सकते हैं।
बात करें कि कंसीडरेशन फॉर Secondary Data की, Secondary Data जब भी हम लेते हैं किसी से या एक्सेस करने जा रहे हैं तो हमें कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहली बात आती है रिलायबिलिटी ऑफ डाटा, क्योंकि Secondary Data जो पहले रिकॉर्ड मेंटेन किया गया है या, अ, कलेक्ट किया गया है उसका पर्पज़ पहले कुछ और था, तो अब वो डाटा के ऊपर कितना आप रिलायबल हैं, वो डाटा कितना रिलायबल है, आपको चाहिए उसी हिसाब से वो मिल पाएगा कि नहीं, तो ये चीज़ आपको बहुत ज़रूरी है ध्यान रखना कि किसने वो डाटा प्रिपेयर किया है, कब प्रिपेयर किया है, किस टाइम पे प्रिपेयर किया गया था, क्यों प्रिपेयर किया गया था, क्या पर्पज़ था उसको डाटा को कलेक्ट करने का, और वो डाटा कितना एक्यूरेट है। ये बहुत बड़ी एक मसला है रिसर्च में, क्योंकि आपको डाटा की रिलायबल, जब तक डाटा रिलायबल नहीं होगा, एक्यूरेट नहीं होगा, ट्रस्टवर्दी नहीं होगा, तब तक उसको यूज़ करने का कोई मतलब नहीं है। मतलब वो अपनी ही रिसर्च के साथ हेर फेर करने वाली बात है। दूसरी बात आती है सूटेबिलिटी ऑफ डाटा, कि क्या वो डाटा जो आप यूज़ कर रहे हैं दूसरे पर्सन का या दूसरी किसी ऑर्गेनाइजेशन जो ऑलरेडी कलेक्ट कर चुकी है, वो सूटेबल है आपकी रिसर्च के लिए, आपका पर्पज रिजॉल्व कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, या किस हद तक, किस लिमिट तक जो है वो आपका पर्पज रिजॉल्व कर पाएगा वो डाटा। क्योंकि जो डाटा पहले से ऑलरेडी, अ, उन्होंने कलेक्ट कर लिया है वो उसका पर्पज कुछ और था, तो हो सकता है वो पूरी तरह से आपके पर्पज को रिजॉल्व ना करें, ठीक है, या आप अगर ज़बरदस्ती करें उस डाटा का यूज़ करने की तो आपके रिसर्च के जो रिजल्ट्स हैं, जो इन्फ्लुएंसेज हैं, वो उतने सटीक ना आए। तो ये बहुत सारी एक कंसिडरेशन का पॉइंट है। इसके बाद एडुकेशन एडुकेसी ऑफ डाटा, कि आपका जो डाटा आप Secondary Data यूज़ कर रहे हैं वो कितना एडुकेट है, कितना एक्यूरेट है, ठीक है। अगर वो डाटा आपको इनएडुकेट लगता है कि नहीं, जितना एक्यूरेसी लेवल मुझे चाहिए था उतना इसमें नहीं है, तो उस डाटा को यूज ना करें, क्योंकि अगर आप फिर भी उसको यूज़ करते हैं, ज़बरदस्ती वाली बात है, तो उस डाटा से आपके रिजल्ट सही नहीं आएंगे। तो आपका वो डाटा जो है एक्यूरेट होना चाहिए, आपकी रिसर्च की रिक्वायरमेंट के हिसाब से एडुकेट होना चाहिए वो डाटा, तभी आप उसको जो है यूज़ करें। इसके बाद कुछ एक, अ, चीज़ें हमको ध्यान रखनी होती है कि चाहे Primary Data की बात करें, चाहे Secondary Data की बात करें, कि जब भी हम Data Collection का मेथड सेलेक्ट करेंगे तो उसके लिए क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, चाहे Primary Data का कोई मेथड हो, चाहे Secondary Data का मेथड हो, कि हमने कौन से, चाहे इंटरव्यू की बात करें, ऑब्जर्वेशन की बात करें, क्वेश्चनर मेथड की बात करें, सर्वेज की करें, या, अ, हम, अ, शेड्यूल्स की करें, या Secondary Data ही कहीं से एक्सेस करना है, तो हमें क्या-क्या चीज़ें बहुत बहुत ज़रूरी है ध्यान रखना। एक तो नेचर, स्कोप एंड ऑब्जेक्ट, ठीक है, किस चीज़ का ऑब्जेक्टिव और किस चीज़ का नेचर एंड स्कोप अपनी रिसर्च का, कि किस चीज़ की ज़रूरत है, क्यों ज़रूरत है, और क्या किस तरह की हमारी रिसर्च है, हमारा पर्पज क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, उससे रिलेटेड जो हमें मोस्ट सूटेबल मेथड लगता है, whether it is questionnaire, whether it is interview, whether it is observation और सम अदर Secondary Data मेथड, तो वही हमको अप्रोप्रिएट मेथड जो है वो लगाना है।
और ये चीज़ें तब हम ध्यान रखते हैं जब हम रिसर्च डिज़ाइनिंग कर रहे होते हैं। रिसर्च डिज़ाइन वाला जो स्टेप होता है उसमें चीज़ ध्यान रखनी पड़ती है। इसके बाद अवेलेबिलिटी ऑफ फंड, हमारे पास पैसा कितना है, बजट कितना है, क्योंकि उसी से उसी के हिसाब से हमारा जो मेथड ऑफ Data Collection है वो जो है अप्लाई होगा। अगर ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, ठीक है, आप ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हो तो आप क्वेश्चनायर मेथड या आप जो है इंटरव्यू मेथड या आप ऑब्जर्वेशन मेथड उनमें जा सकते हो। लेकिन अगर आपके पास पैसा बहुत कम है तो आपको एक चीपेस्ट रिसोर्स जो है डाटा का वो ढूंढना पड़ेगा। इसके बाद टाइम, आपको कितना टाइम में डाटा चाहिए। आपके पास काफ़ी ज़्यादा एम्पल ऑफ टाइम है, एक साल दो साल, तो आप आराम से कीजिए। तो आप सर्वेज कर कंडक्ट कर सकते हैं, क्वेश्चनर मेथड यूज़ कर सकते हैं, जगह जगह घूम सकते हैं, ऑब्जर्वेशंस कंडक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर टाइम बहुत कम है, दस दिन पंद्रह दिन, तो इतने टाइम पीरियड में बहुत बहुत रेयर चांस है कि आप इंटरव्यू कर पाएँ बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे सैम्पल्स को जो है आप ऑब्जर्व कर पाएँ, या आप क्वेश्चनर सेंड करके जो है और आपको विद इन टाइम फ्रेम दस दिन में या पंद्रह दिन में वो क्वेश्चनर सारी वापस आ जाएँ और आपका सैंपल साइज पूरा हो जाए, तो बड़े रेयर चांस हैं। तो टाइम फ्रेम देखना बहुत ज़रूरी है कि मुझे कितना टाइम में डाटा चाहिए। इसके बाद प्रिसीजन रिक्वायर्ड मतलब एक्यूरेसी, कितना एक्यूरेट आपको डाटा चाहिए, ठीक है, किस कितना लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस की जब बात करते हैं हम, जब हम वो ये बात करते हैं एनालिसिस के टाइम पे कि कितना लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस है या कितने लेवल तक जो है इन इनएक्यूरेट डाटा भी चल पाएगा कि पाँच परसेंट दस परसेंट एक्सेप्टेबल इनएक्यूरेट डाटा, ठीक है। तो लेवल ऑफ एक्सेप्टेंस होता है वो एक तरह से। तो आपको कितना एक्यूरेट डाटा चाहिए, तो उसके लिए उतना ही ज़्यादा एफर्ट और उतना ही ज़्यादा टाइम जो है वो इन्वॉल्व होता है। तो ये कुछ एक चीज़ें थी जो हमें एक मेथड Data Collection का जो मेथड सेलेक्ट करने से पहले ध्यान रखनी पड़ती हैं और ध्यान रखनी चाहिए हर एक रिसर्चर को। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो thanks for listening, thanks for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट जरूर करें, फीडबैक दें मुझे, सब्सक्राइब करें और शेयर करें The Unlimited Struggler को। बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ मैं, मेरे अभी बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो रहे हैं और आपके भी करने की कोशिश कर रहा हूँ। आई होप आपको पसंद भी आ रहे होंगे बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे लोगों के अच्छे फीडबैक भी मुझे आ रहे हैं। अगर फिर भी आपकी कोई क्वारी रहती है आप मुझे मेल कर सकते हैं S K Sankhyan triple six at the rate Gmail dot com पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। और इस जो हमारा जो यह टॉपिक था इसकी पीपीटी जो है उसका लिंक मैं शेयर कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you, thanks a lot.